Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि वर्ष 2019 में कितने ग्रहण हैं और भारत में कितने ग्रहण दिखाई देंगे। तो आइए जानते हैं। वर्ष 2019 में कुल 5 ग्रहण पड़ रहे हैं, जिसमें से कि 3 सूर्य ग्रहण हैं और 2 चंद्र ग्रहण हैं। पहला चंद्र ग्रहण 21 जनवरी 2019 को है। दूसरा चंद्र ग्रहण 16 जुलाई 2019 को है। सूर्य ग्रहण में पहला सूर्य ग्रहण 6 जनवरी 2019 को है। दूसरा सूर्य ग्रहण 2 जुलाई 2019 को है। तीसरा सूर्य ग्रहण 26 दिसंबर 2019 को है। कुछ दिनों के बाद साल 2019 शुरू होने वाला है। नए साल के पहले सप्ताह में ही सूर्य ग्रहण का योग बन रहा है। यह ग्रहण 5 जनवरी शनिवार की आधी रात से शुरू होकर 6 जनवरी रविवार के मध्य तक रहेगा। अगर हम ज्योतिषाचार्यों की माने तो यह ग्रहण भारत में दिखाई नहीं देगा, इस वजह से इसका यहाँ पर कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। यह ग्रहण मध्य पूर्वी चीन, जापान, उत्तर दक्षिण कोरिया, उत्तर पूर्वी रूस, मध्य पूर्वी मंगोलिया, प्रशांत महासागर व अलास्का के पश्चिमी तटों पर दिखाई देगा। 21 जनवरी को जो चंद्र ग्रहण होगा तो वह इनमें से जो 3 सूर्य ग्रहण और 2 चंद्र ग्रहण शामिल है, सबसे पहले 5-6 जनवरी को सूर्य ग्रहण होगा, ये भारत में दिखाई नहीं देगा। 21 जनवरी को जो चंद्र ग्रहण होगा ये भी भारत में दिखाई नहीं देगा। 2 जुलाई को खग्रास सूर्य ग्रहण होगा, ये भी भारत में नहीं दिखाई देगा। 16 जुलाई को खंडग्रास चंद्र ग्रहण होगा, यह ग्रहण भारत में दिखाई देगा। वहीं साल 2019 का अंतिम सूर्य ग्रहण 26 दिसंबर को होगा। यह ग्रहण सिर्फ दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में ही दिखाई देगा। अगर हम बात करें कि यह जो ग्रहण है इससे भारत पर क्या असर होगा, तो उम्मीद है कि भारत में अच्छी बारिश होने के आसार हैं और सूखा नहीं पड़ेगा। इतना ही नहीं, 60 साल बाद धनु राशि में 6 ग्रह एक साथ रहेंगे, जिसमें 26 दिसंबर को सूर्य, चंद्र, बुध, गुरु, शनि और ketu सहित 6 ग्रह धनु राशि में एक साथ विराजमान रहेंगे। और दान दक्षिणा पुण्य करने से आप लोगों को विशेष लाभ भी मिलने वाला है। अगर आप सूर्य ग्रहण या चंद्र ग्रहण के दौरान दान दक्षिणा करते हैं तो इससे आपके पितृ खुश होते हैं एवं भगवान आपको तरक्की देते हैं और आप लोगों को कोई भी कष्ट नहीं होता। इसलिए मान्यता है कि अपने शास्त्रों के अनुसार कि चंद्र ग्रहण हो या सूर्य ग्रहण हो, उस दिन आप लोगों को साधु संत या गरीब लोगों को भोजन या वस्त्र का दान अवश्य ही करना चाहिए और गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए।
इससे आप लोगों को विशेष लाभ प्राप्त होता है। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।